SSE MTS का notification आ गया भाई और vacancy देखके तो मैं कहा रहा हूँ कि तुम्हारे दिल में धख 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 होने लग जाएगी और मन करेगा कि भाईया कहीं छट से कूज जाएं ऐसा हाल हो रखा है vacancy का तो हमें जहां लग रहा था है बहुत तगड़ी तगड़ी vacancy आएगी बहुत कु इसका डालूँगा आप देखे कि डेट क्या है 36 2023 से 27 2023 यानि कि आप देखे 21 जुलाई तक आप इसको भर सकते हैं लास्ट डेट 21 जुलाई है उसके बाद अगर आप examination का देखते हैं तो exam कब होने वाला है यहाँ पर देखे लास्ट वाले में सब्टमबर के अंदर इसका exam conduct करवाया जाएगा आगे बढ़ते हैं हम vacancy देखते हैं तो आप देखे कि vacancy बहुत ही कम देखने को मिल रही है लगबग 1200 vacancy है और हवलदार की अगर देखते हैं तो 360 है तो आप देखे कि यह vacancy दिन बर दिन भाई गिरती ही जा रही है पता नहीं क्या समस्या होगी यह government को ह हमने तो सुना था कि भया mass scale पर recruitment की जाएगी mission mode में चल रहा है यह ऐसा mission mode चल रहा है देख लीजिए कैसा mission mode है तो यह जो vacancy है बट यह हो सकता है कि यह tentative vacancy है आगे चलके यह बढ़ जाए लेकिन आपको क्या पता कितनी बढ़ेगी यह 1200 vacancy कितनी बढ़ जाएगी जैसे हाल यहां चलते हैं थोड़ा बहुत बढ़ भी गई तो 2-3 नजार हो जाएगी और कितनी होगी लेकिन फिर भी क्या है एक मैं चीज आपको उस clear cut बता दूँ भाई जो तैयारी कर रहे हैं कि एक तो हो गया MTS का paper एक हो गया CGL का paper यह दो SSE के major exam होते हैं सबसे ज़्यादा बच होने वाला है और आपके बास कोई option भी इस exam को भर देना नहीं तो हो जाएगा खसताहाल यहां पे देखिए यह थोड़ा सा इन्होंने detailed vacancy दे रखिए zone wise आपको सारी के सारा और department wise तो यह अगर कोई देखना चाहे तो आप देख लीजेगा अब देखिए age limit की मैं बात करता जैसे की MTS का paper है दो है ना एक हवलदार का एक MTS का तो MTS वाले में 18-25 साल का बच्चा ही उसको paper को दे बाता है तो आप क्या होने चीए आपके जो जन्म है 2-8-1998 से पहले नहीं होना चीए उसके बाद ही होना चीए candidates born not before this date ठीक है ऐसी 18-27 साल वाले जो है यह किसके है यह ह हवलदार की वेकेंसी है और यह सिरफ MTS की वेकेंसी का है तो हवलदार के अंदर 18-27 रहता है तो यहां भी date of birth बता रही है तो उसके according आप देख लिजीगा कि आप इसमें eligible है यह नहीं है ठीक है आगे बढ़ते हैं इसके अंदर आगे बढ़ते हैं इसके अंदर आगे बढ पास 224 का है और एक जो पास प्रो होता है वो 314 रूपे का है और जीवी 10 कोड जूज करते हैं तो एक्स्टा 10 परसेंट आपको ओफ मिलेगा और इसमें क्या होगा कि आपको प्रिविए सेयर के भी बहुत सारे मोक्स मिलेंगे इसमें बहुत ज्यादा मोक टेस्ट मिलेंगे इसमें थोड़ा सा लिमिटेशन रहती है जैसे इसमें अटेम्ट भी आप मल्टीबल एटेम्ट कर सकते हो यहां पर मल्टीबल एटेम्ट नहीं कर सकते तो इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा वहां जाके आप इसके पास को ले सकते हैं क्योंकि तैयारी तो आपको करनी ही करनी है, इसके आगे मैं बताता हूँ आपको कि जो age limit की बात हो रही है, जैसे SCST हैं तो उनको 5 साल की relaxation रहती है, ABC को 3 साल की रहती है, ऐसे ही पूरे detail दे रखी है, इसके अलावा हम देखते हैं, ये Central Government Employees वगरा का भी दे रखा है कि up to 45 years वगरा, तो आप तो वो student है भी fresh तो आप उसमें follow करेंगे भी नहीं, आगे बढ़ते हैं, education qualification की बात करता हूँ कि एक अगस 2023 तक आपकी education पूरी हुई होनी चाहिए, डिग्री आपके हाथ में होनी चाहिए, अगर आपका result नहीं आ रखा, डिग्री ही नहीं आपके बास, तो आप उसमें appear नहीं हो सकते हैं, और इसमें दस्वी के बच्चा अब जो होता है, इतनी दस्वी की ही डिग्री होनी चाहिए, इसके उपर कितने भी लोग हों चाहिए, वो graduation वाले हो, कोई भी हो, सब भर सकते हैं इस exam को, तो दस्वी से उपर वाले सभी लोग भर सकते हैं, इसमें बहुत major portion of student हैं, जो इसमें आएंगे, इसके अलावा photograph का इसमें बहुत ध्यान रखना, कई बार लोग गाएं भैस, पता नहीं किस-किस की फोटो लगा देते हैं, और बाद में फिर समस्य खड़ी हो जाती है, बलर फोटो का, चश्मे वाली फोटो का, कान ना दिखना, एक कान ऐसे करके हैं, ऐसे करके तुम ठुमके लगाते हो फोटो अगर डालोगे, तो reject हो जाता है, फोर्म हर साल लाखो बच्चों के होते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजीगा, इस चीज़ कि यहाँ पर कैटेगरी को चेंज मत करना, जैसे विमन होती हैं, SCST होते हैं, उनका फी नहीं लगते हैं, तो कुछ लोग तेज होते हैं, वो अपनी कैटेगरी को चेंज कर लेते हैं, बाद में वो आपको option नहीं मिलेगा, सीधा सीधा reject हो जाएंगे, क्यूंकि respective department में जाके मालीजी आपने OBC की कैटेगरी बर दी और वहाँ जाके आप OBC का certificate standard format में नहीं दिखा पाए, तो आप सीधा आपका candidates cancel होगा, आपको job नहीं मिलेगी, जी हाँ, इसलिए सही कैटेगरी ही भरिएगा इसके अंदर, और ये तो online fee payment का बतारक है, इसके अलावा correction window भी खुलेग क्योंकि अभी SSC क्या करता है कि बहुत सारे बच्चे गलतियां कर देते हैं ना, कुछ blur photo डाल दी, गलस signature डाल दी है, ये वो, तो इसलिए 26 साथ से 28 साथ 2023 तक इसका correction window खोलेगा, ये date याद रखना, ताकि आपको कुछ समस्या ना हो, इसमें भी fees लगेगी 200 रुपे पर correction के हिसाब से, आगे बढ़ते हैं, इसका pattern देख लेते हैं, कि SSC MTS का pattern क्या होता है, देखिए दो तरह का round है, इसके अंदर session 1, session 2, last to last year pattern अलग था, पिछले साल इसका pattern change हो गया था, तो थोड़ असा मैं brief कर देता हूँ, जो session 1 होता है, इसमें numerical ability और mathematical ability, इसके question आते हैं, और इ इसके question हो गया, और इसको करने के लिए आपको मिलेंगे 45 minutes more than sufficient है, और ये दोनों जो होते हैं, ये qualifying होते हैं, इसके marks add नहीं होते हैं, marks किसके add होते हैं, आपका selection कौन decide करेगा, session 2 decide करेगा, कौन करेगा, general awareness करेगी, मेरे दोस general awareness करेगी, और English करेगी आपका, कि selection होगा के नही या, वो select होने से रहा, वो नहीं हो सकता select किसी भी केमत पर, सीधा सीधा से बात ये है, आगे बढ़ते हैं, अच्छा, हवलदार के अंदर physical efficiency का थोड़ा सा बता रख है, कि क्या उसके अंदर होता है, walking का जैसे 1600 meter in 15 minutes, ये हो गया male के लिए, और female के लिए हो गया 1000 meter, यारी कि बारे में बताया है, इसको आप देख सकते हैं, आगर आप उसमें fall कर रहे हैं, या आप वो भर रहे हैं, तो देख लीजिएगा, इसके बाद syllabus की मैं मोटे मोटे तोर पर बात करता हूं, तो ये देखिए numerical ability और mathematics का syllabus है, अब यहाँ पर देखो, बहुत जादा आपको घुस आप इसमें से main main chapter कर ले ना वही मेरे, percentage हो गया, ratio हो गया, time work हो गया, ये main main chapter जो है, 6-7 chapter है ना, वो कर लिए तो वहीं से आपका ये काम हो जाएगा, इसमें कुछ ज्यादा गुसने की जरूरत ही निया, उपर उपर से करना इसके अंदर, और ऐसी reasoning के अंदर देखिए कि के सिखने की जुरूरत नहीं है, केवल क्वालिफाइंग है, दस बार बोलना हो क्वालिफाइंग है ना, तो फिर इसके आगे देखिए, general awareness जो है main section है, यहाँ पर आपकी सिट्टी बिट्टी गूम होगी, जहाँ पर history, geography, art, culture, civics, economics, general science, environment studies, up to 10th standards, सब आएगा, यहाँ पर ढ धंग से इसको पढ़ाई कर लीजेगा, और ऐसी English में सब कुछ आएगा, तो English और जो general awareness है, इसका printout निकाल के अपने आगे माथे पर चिपका लो, यहाँ पर घर के दिवार पर चिपका लो, ताकि आपको दिखता रहे कि भाई, यह जरूरी करना है मुझे, ठीक है, यहाँ आप general awareness में सच में धंग से पढ़ना चाते, A to Z पढ़ना चाते ताकि आपका selection हो जाए, तो इसके लिए हमने proper GS का batch बना रहे है, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत deeply पढ़ना पढ़ेगा मेरे दोस्त, यह number decide कर रहे हैं कि आपका selection होगा के नहीं होगा, एक एक number decide कर रहे है, और यहाँ पर तो भाई यह 3-3 number के question है, तो आप वैसी एक question गलत तो आप 4 number पीछे जाओगे सीधा, और वहीं से देखिए कि खतम हो जाएगा खेल, एक question भी आप गलत नहीं कर सकते हो, और GS में तो भाई, वही तो deciding factor हो रहे है, English का तो सभी लोग करेंगे, सबसे बड़ी सम उसको हमने और further reduce कर दिया, यह 70% of pay था, अभी हमने और further reduce करके, इसको 699 कर कर दिया, इसकी validity पहले 6 मन्त थी, अब उसको 9 मन्त कर दिया गया, तो यह आप ले सकते हैं हमारी GB कक्षा app से, अभी बता जूँगा कि कैसे लेना है, इसके अलाबा, अगर आप सिरफ PDF course लेना चाह तो वो हमने सभी subjects की PDF दे रखे, आपको maths वगरा सब यहीं से करना है, इन PDF के अलाबा कोई किताब कुछ नहीं करने की जुरूरत आपको यहाँ पर हर चीज मिल जाएगी, यहाँ पर हर चीज मिल जाएगी इन PDF में, हर subject की PDF है, reasoning वगरा, maths होगा, GK होगा, सब जो तुम बोल हमने चीज किये, कि इसका price 999 कर दिये, अगर दोनों ही लेने चाहते है, आपको further price drop कर दिये, तो यह आपको फायदा हो जाएगा, और इसके अलाबा, आपकी validity भी double कर दिये, यानि कि यहाँ पर 12 महीने की हो जाएगी, यहाँ 9 मन्त की है, तो यहाँ टोटल 12 मन्त की ही validity आप आपको मिल जाएगी, तो यहाँ double benefit है आपको, अगर आप दोनों का combo लेते हैं, तो GV99 code है, इसको इस्तेमाल करके आप ले सकते हैं, कैसे लेना है, मैं फटक से एक मिनिट में बता देता हूँ, आप नीचे देखिए link होगा, GV कक्षा आपको खोलिए, और वहाँ पे जाके जब आप खोलेंगे, तो register करने के बाद ऐसा कुछ page खोलेगा, यहाँ तो directly इस पे click कर देंगे, तब भी आप सीधा payment के option में चले जाएगे, नहीं करना चाहते हैं, तो यहाँ पे paid courses पे click करके, यहाँ पे SSC CGL, SSC MTS, तो यहाँ पे SSC MTS पे click करेंगे, चाए CGL पे कर लेना चाहे MTS पे कर लेना, किसी पे भी कर लेना, दोनों में ही हमने इस option को अब add कर दिया है, तो MTS पे करेंगे, तब भी आपको यह option दिखाई देगा, यहाँ पे आपको buy now पे click करने के बाद दो plan आपको दिखेंगे, ट्रिपल नाइन वाला, एक ट्रिपल डबन नाइन वाला, यह 9 मन्त की validity है, यह 15 मन्त की validity है, तो आपको जो भी choose करना है, माली जी आपको यह choose करना है, तो यह click करेंगे, तो यहाँ apply coupon हैगा, apply coupon पे click करेंगे, तो यहाँ पे coupon को भर देना, GV99, GV capital में है और 99, और space दिए भी ना, ठीक है, जैसी इसको भरेंगे, apply coupon कर देना, तो इसक यहाँ पे 35, 36, 36,000 vacancy आने के बाद भी बच्चों का selection नी हो रहा, ऐसे बुरे हाल हो रखें, तो यहाँ पे 1200 vacancy में क्या होगा, आप खुद समझदार है, इसलिए बार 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 बोलना हूँ, GS is the main main key player GS, English में सब के नंबर आएंगे, GS में किसी के नहीं आएंगे, उसी के ल आने हैं, ओके गाइस, बाबे टेक केर, सी यू, लव यू अल,